देखिए, एक कहलाता है आमद का शेर, उतरता है ऊपर से। अब इसको हर भाषा वाले लोग मानते हैं, अंग्रेजी के लोग भी मानते हैं कि म्यूजेज हैं जो आती हैं ऊपर से, उतरती हैं देवियां, सरस्वती माँ सरस्वती की कृपा होती है, तो आमद का शेर होता है। अच्छा, एक तो आमद का हो गया जो अच्छा होगा ही होगा भाई, जब ऊपर से आया है तो। बाकी होते हैं बरामद के शेर, समझे? वो इकट्ठा करता है शायर तो क्या मिलाता मिलाता बहुत सारे इकट्ठा कर लेता है। और पहला जो शेर होता है उसको मतला कहते हैं, मतला। फिर गज़ल भी दुखी हो जाती है और शायर से कहती है आप बहुत आगे, अब मतला, तेरा मतला ही ठीक था मतला। मैं इसमें ये कहना चाहता हूं कि प्रकृति में क्या सबसे बढ़िया बात है कि प्रकृति का हर उपादान, हर घटक तत्व दूसरे की मदद करता है। अगर परस्पर सहयोग, निस्वार्थ सहयोग न हो तो प्रकृति अपना कारोबार नहीं चला सकती है और अपने काम का, अपने सहायता करने के ढंग ढर्रे का कोई मुआवजा प्रकृति का कोई भी तत्व नहीं लेता है, निस्वार्थ मदद करते हैं। तो ये पहले शेर में देखिएगा, बीज के अंदर अंकुर ने अंगड़ाई ली, बीज के अंदर अंकुर ने अंगड़ाई ली, मदद करी माटी ने एक न पाई ली। स्वार्थ नहीं था। बीज के अंदर अंकुर ने अंगड़ाई ली, मदद करी माटी ने एक न पाई ली। और भू के ऊपर, धरती के ऊपर, भू के ऊपर अंकुर झूम झूम नाचा, झूम झूम नाचा। इधर से हवा चली इधर नाचा, उधर से चली इधर नाचा। भू के ऊपर अंकुर झूम झूम नाचा, कहो हवा ने कोई नाच सिखाई ली। ऐसे ही बजाते रहिएगा तालियां, मैं आपको वो सारे काम के मुआवजे के नाम बताता हूं कि किन किन कामों के लिए क्या मुआवजा लिया जाता है। तिरता तिरता पत्ता, मैं बिंब दिखाऊंगा इसमें, तस्वीर दिखाऊंगा। तिरता तिरता पत्ता तट तक आन लगा, तिरता तिरता पत्ता तट तक आन लगा, क्या लहरों ने कोई भी उतराई ली। पट्टे उतार दिया तुझको यहां। अब इस इस बिंब को देखिए, आपका आशीर्वाद मिलेगा, मुझे मालूम है। टहनी ने एक फूल को झुमका बना लिया, टहनी ने एक फूल को झुमका बना लिया, क्या क्या डाली ने कुछ गहना गढ़वाई ली। टहनी ने एक फूल को झुमका बना लिया, क्या डाली ने कुछ गहना गढ़वाई ली। और कलिका खिलकर फूल बनी, सबने देखा, सबने देखा, इसने देखा, उसने देखा, सबने देखा। कलिका खिलकर फूल बनी, सबने देखा, क्या डंठल ने कोई मुंह दिखलाई ली।
फोकट में देख रहे हो आप। क्या डंठल ने कोई मुंह दिखलाई ली। और इसमें अगले शेर में आपको बिहार की एक परंपरा, जो भी आईएएस अफसर हो जाता है ना, उसको बिहार में अगर घर जाना पड़ जाए तो रास्ते में ही अपहरण हो जाता है उसका, ऐसा मैंने सुना है। आप में से कुछ भुक्तभोगी भी हो सकते हैं, कैसे निकल के भागे वहाँ से ये आप बताइएगा एक गज़ल लिख के। भ्रमर कली में बंद रहा रजनी भर को, भ्रमर कली में बंद रहा रजनी भर को, कमल लाल ने क्या कोई पकड़ाई ली, कमल लाल ने क्या कोई पकड़ाई ली। और ये बिंब आपको बहुत ही अच्छा लग सकता है कि फूलों से भर गई धरित्री की गोदी, फूलों से भर गई धरित्री की गोदी, फूलों से भर गई धरित्री की गोदी, अमलतास ने कोई गोद भराई ली, अमलतास ने कोई गोद भराई ली। और ये बिंब देखिए प्रागैतिहासिक काल से प्रारंभ होता है कि युगों युगों तक टप टप गिरी शिलाओं पर, युगों युगों तक टप टप गिरी शिलाओं पर, क्या बूंदों ने कोई सिल खुटवाई ली, क्या बूंदों ने कोई सिल खुटवाई ली। धूप हवा और जल से फसलें लहराईं, धूप हवा और जल से फसलें लहराईं, क्या मौसम ने कोई आध बटाई ली, क्या मौसम ने कोई आध बटाई ली। रंग बिरंगे फूल खिल उठे घाटी में, क्या कुदरत ने कोई भी रंगवाई ली। और कार्बन डाइऑक्साइड पी ऑक्सीजन दी, कार्बन डाइऑक्साइड पी ऑक्सीजन दी, क्या पेड़ों ने कोई नाक भराई ली, क्या पेड़ों ने कोई नाक भराई ली। वृक्ष साफ हैं दूर तलक हरियाली है, पर बादल ने क्या इनसे धुलवाई ली। अमर बेल को ढोता रहा बबूल सदा, कभी भूल से भी क्या कोई ढुलाई ली। पानी ने बादल पर खूब सवारी की, पर बादल ने क्या कोई ठहराई ली। लेकिन एक फिर वही आ गया गेंडा। कार्यक्रम गेंडे से शुरू हुआ था। गेंडे पर एक चिड़िया ने चड्डू खाई, गेंडे पर एक चिड़िया ने चड्डू खाई, क्या गेंडे ने कोई सैर कराई ली, क्या गेंडे ने कोई सैर कराई ली। बहा ले गई तटका सब मेला मलवा, बहा ले गई तटका सब मेला मलवा, क्या नदिया ने कचरे की उठवाई ली, क्या नदिया ने कचरे की उठवाई ली। और अगली बात सुन के आपको आनंद आएगा कि तेज हवा से पीपल के पत्ते बोले, तेज हवा से पीपल के पत्ते बोले, तेज हवा से पीपल के पत्ते बोले, क्या हमने कोई ताली बजवाई ली। यहां कभी ताली बजाओ ताली बजाओ कह के परेशान कर देते।
सभी कमेरे हैं कुदरत के कारीगर, नहीं किसी ने अपनी कभी कमाई ली। भर भर प्यार किया सबने एक दूजे को, नहीं किसी ने मेहनत की भरपाई ली। और श्रोताओं मैं ऋणी हो गया हूं सबका, श्रोताओं मैं ऋणी हो गया हूं सबका, क्या मैंने तुमको ताली बजवाई दी? बीज के अंदर अंकुर ने अंगड़ाई ली, मदद करी माटी ने एक न पाई ली, मदद करी माटी ने एक न पाई ली।